Welcome students and all the viewers. उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। I am Muhammad Arafat Khan and you are watching my YouTube channel. अच्छा, आज हम जो स्टार्ट कर रहे हैं बेसिकली वो Lens की स्टडी को स्टार्ट कर रहे हैं, Lens के टॉपिक्स को स्टार्ट कर रहे हैं। uh, ये आपके बोर्ड के अंदर uh, इस चैप्टर का जो नाम है वो ray optics भी हो सकता है, वो आपके बोर्ड में इस चैप्टर का नाम geometrical optics भी होता है या Optical इंस्ट्रूमेंट भी हो सकता है। तो आपके बोर्ड के मुताबिक अपना चैप्टर का नाम मैच कर लीजिएगा। बाकी हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो जो टॉपिक होगा वो आपके बोर्ड के अंदर सेम होगा, कॉन्सेप्ट सेम होगा, जो जो हम टॉपिक्स पढ़ने जा रहे हैं वो आपको मिल जाएगा। Lens के इंट्रोडक्शन से स्टार्ट कर रहे हैं कि Lens क्या होता है। आज की वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, Lens क्या होता है, Lens की टाइप्स कितनी होती हैं, कौन सी होती हैं, और Lens की जो इंपॉर्टेंट टर्म्स होती हैं, इंपॉर्टेंट टर्म, ऐसी टर्म्स जिनका ताल्लुक, जिनका यूजेज इस पूरे चैप्टर में रहेगा, ऐसी टर्म्स को आज हम सीखने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं। तो आज की वीडियो आपकी इंट्रोडक्शन वाली बड़ी इंपॉर्टेंट है इस, इस चैप्टर के रिमेनिंग टॉपिक्स को समझने के लिए। वो कहते हैं ना कि अगर आपकी बेस अगर स्ट्रांग हो तो उस बेस के ऊपर जितनी ही बड़ी इमारत खड़ी कर दो तो वो स्ट्रांग रहती है, मतलब स्टेबल रहती है। तो इस चैप्टर की बेस आज है, आज डिस्कस करने जा रहे हैं हम लोग इसके इंट्रोडक्शन को, इसकी बेसिक चीजों को, तो इसको गौर से सुनिएगा। सबसे पहले देखें Lens होता क्या है। हमारे पास दो किस्म के मीडियम होते हैं, एक होता है ट्रांसपेरेंट मीडियम और एक होता है ओपेक मीडियम। ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट और ओपेक ऑब्जेक्ट, इन दोनों में फर्क क्या होता है? जो ओपेक ऑब्जेक्ट्स होते हैं ना, उन ऑब्जेक्ट्स में से लाइट पास नहीं होती बल्कि रिफ्लेक्ट हो जाती है, बाउंस बैक हो जाती है। जैसे कि मैं हूं, मुझ पर लाइट पड़ रही है और वो बाउंस बैक होके दोबारा आप तक जा रही है, तो मैं कहूंगा ये प्रोसेस होता है रिफ्लेक्शन का। या जैसे मिरर्स होते हैं, मिरर के ऊपर जब लाइट पड़ती है तो वो बाउंस बैक हो जाती है, तो इसको हम कहते हैं refraction of light. तो रिफ्लेक्शन वाला प्रोसेस पॉसिबल होता है ओपेक ऑब्जेक्ट्स में से, जबकि अगर आपके पास ट्रांसपेरेंट बॉडी हो, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट हो, जैसे कि गिलास, तो ट्रांसपेरेंट बॉडीज में जो प्रोसेस होता है वो होता है रिफ्रैक्शन का। और रिफ्रैक्शन की अगर मैं आपको डेफिनेशन बताऊं ऐसी वर्बली, क्योंकि टॉपिक मैं आपको डिटेल में बाद में पढ़ाऊंगा कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, रिफ्रैक्शन क्या होता है, ये टॉपिक्स अभी मैं अपलोड करूंगा। फिलहाल रिफ्रैक्शन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें लाइट अपनी डायरेक्शन चेंज कर जाए, मतलब लाइट का बैंड हो जाना। लाइट ऐसे स्ट्रेट आ रही हो और वो जब ट्रांसपेरेंट मीडियम में एंटर हो तो वो बैंड हो जाए, वो बैंड हो जाए, अपनी डायरेक्शन को चेंज कर ले। तो लाइट का डायरेक्शन को चेंज करना, लाइट का बैंड हो जाना, जब वो एक मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में एंटर हो, such a process is called refraction of light. समझ रहे हैं? तो ये जो Lens है ना, Lens हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है। इसका मतलब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, क्या हम रिफ्लेक्शन को पढ़ने जा रहे हैं? तो आप बोलेंगे नो सर, हम किसको पढ़ने जा रहे हैं, रिफ्रैक्शन को पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात, Lens क्या है? Lens एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है। तो एक काम ही करते हैं, यहां पर मैं आपके सामने एक ट्रांसपेरेंट मीडियम बना देता हूं।
ये देखें भाई, मैंने आपके सामने लेट सपोज एक ट्रांसपेरेंट मीडियम बनाया, ये ट्रांसपेरेंट है मतलब a piece of glass, a piece of glass, मतलब लेट सपोज मेरे सामने एक पीस ऑफ ग्लास है, जब इसके ऊपर लाइट फॉल करेगी तो लाइट इस पीस ऑफ ग्लास को पास कर जाएगी, मतलब इसके अंदर, इस ग्लास के अंदर रिफ्रैक्शन का प्रोसेस होगा, ठीक है। अच्छा, फिलहाल हमारे पास ये जो ग्लास है ये लेंथ की फॉर्म में है, लेंथ की फॉर्म में। अगर मैं इसको ऐसे स्क्वायर बनाता, लेट सपोज ये एक स्क्वायर का ग्लास है, ग्लास है मतलब शीशा है, ग्लास है, वो स्क्वायर फॉर्म में है, तो मैं कहता इसकी चार साइड्स हैं, आ, इसकी ये साइड भी है, इसकी ये साइड भी है, इसकी ये साइड भी है और इसकी ये साइड भी है, चारों साइड्स बाकायदा विजिबल है। लेकिन अगर मैं इसी ट्रांसपेरेंट मीडियम को लेंथ की फॉर्म में बना दूं तो हम कहेंगे कि अब हम इसकी दो साइड्स को कंसीडर करेंगे खाली, एक ये राइट वाली साइड, ये वाली राइट साइड, और एक लेफ्ट साइड, ये वाली साइड, ठीक है। इन साइड्स को हम कंसीडर नहीं करते अगर हम लेंथ लीनियर ग्लास को डिस्कस कर रहे हैं तो हमारे पास ये जो ट्रांसपेरेंट मीडियम है ये लीनियर फॉर्म में होगा, ठीक है। अच्छा, Lens क्या होता है? Lens एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है जिसकी इन दोनों साइड्स में से या तो एक साइड या दोनों साइड्स कर्व होती हों, स्फेरिकल होती हों, स्फेरिकल होती हों। हर उस ट्रांसपेरेंट मीडियम को हम Lens कहते हैं। क्या कह रहा हूं? Lens क्या होता है? Lens होता तो ट्रांसपेरेंट मीडियम है, लेकिन उसकी दोनों साइड्स, ये जैसे ये लेफ्ट साइड और राइट साइड, इन दोनों साइड्स में से या तो एक साइड स्फेरिकल हो, मतलब घूमी हुई कर्व हो, या एक नहीं तो दोनों कर्व हो, तो हर उस ट्रांसपेरेंट मीडियम को हम कहते हैं Lens. ये आ गई हमारे सामने डेफिनेशन, वही डेफिनेशन जो अभी मैंने आपको समझाई। Lens एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम, देखो लिखा हुआ है ट्रांसपेरेंट मीडियम, मीडियम से पहले लिखा हुआ है रिफ्रैक्टिंग। जाहिर सी बात है जितने भी ग्लास, ग्लास बोल रहा हूं सॉरी, ट्रांसपेरेंट मीडियम होते हैं, ट्रांसपेरेंट मीडियम का काम ही होता है लाइट को रिफ्रैक्ट करना, ठीक है, रिफ्रैक्टिंग। तो इसका मतलब transparent refracting medium having two surfaces. Lens के पास हमेशा दो सरफेसेस होंगी, जैसे कि इसके सामने देखो लेफ्ट और राइट दो सरफेसेस हैं, लीनियर की फॉर्म में, लेंथ की फॉर्म में दो सरफेसेस होंगी, of which at least one is curved और बोथ आर कर्व्ड, यानी कि इन दोनों सरफेसेस में से या तो कम से कम एक सरफेस कर्व्ड हो या दोनों की दोनों कर्व्ड हो, हम उस ट्रांसपेरेंट मीडियम को कहेंगे Lens. तो मुझे एक बात बताएं, ये जो आपके सामने ट्रांसपेरेंट मीडियम बना हुआ है, क्या इसको मैं Lens कह सकता हूं? तो आपको बोलना चाहिए सर नहीं, ये Lens नहीं है, इसकी दो साइड्स हैं और दोनों प्लेन है, मतलब दोनों स्ट्रेट सरफेसेस हैं। तो मैं कहूंगा कि अगर इसमें से एक भी सरफेस कर्व्ड नहीं है ना, स्फेरिकल नहीं है, तो ये Lens हो ही नहीं सकता, भले से ट्रांसपेरेंट हो लेकिन ये Lens नहीं हो सकता। अच्छा, फिर Lens किस तरीके से हो सकता है? अब आप कुछ एग्जाम्पल्स देखें, मैं आपके सामने कुछ डायग्राम्स बना रहा हूं। ये देखें, हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम ये रहा, ठीक है, हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम ये रहा, ठीक है, हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम ये रहा, ठीक है, हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम ये रहा। अब आप नोट करते जाइएगा कि इनमें से कौन कौन सा Lens हो सकता है और कौन कौन सा Lens नहीं हो सकता। हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम ये रहा, ठीक है, हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम ये रहा। ओके, इसको प्लेन को हटा देते हैं और इसको कर देते हैं कर्व, ठीक है, लाइक this, ठीक है। अब आप नोट करें, मैंने आपके सामने एक दो तीन चार पांच छह सात सेवन डायग्राम्स बनाई हुई है। अब हमें इसमें से नोट करना है कि कौन सी डायग्राम के अंदर हमें Lens नजर आ रहा है और कौन सी डायग्राम में हमें Lens नजर नहीं आ रहा। हाँ भाई, दो सरफेसेस हैं, दोनों की दोनों प्लेन हैं, दोनों स्ट्रेट हैं, तो मैं कहूंगा ये हमारा Lens नहीं हो सकता। फर्स्ट डायग्राम को हमने कैंसिल कर दिया, ये हमारा Lens नहीं है। अच्छा, इसको चेक करें, दो सरफेसेस हैं, एक प्लेन है लेकिन एक कर्व्ड है, तो मैं कहूंगा it is a lens. इसको चेक करें, दोनों सरफेसेस इसकी कर्व हैं तो ये भी Lens है। इसको चेक करें, इसकी भी दोनों सरफेसेस कर्व हैं, ये भी Lens है। इसको चेक करें, एक प्लेन है एक कर्व है, ये भी Lens है। इसको चेक करें, दोनों की दोनों कर्व है, ये भी Lens है। इसको चेक करें, दोनों की दोनों कर्व्ड है, ये भी Lens है। तो पता चला कि इन सेवन डायग्राम्स में से एक को छोड़ दें, बाकी सिक्स डायग्राम्स जो है वो Lens को शो कर रही हैं, Lens को रिप्रेजेंट कर रही हैं। सिर्फ इसके, क्यों? क्योंकि ये डेफिनेशन पर पूरा नहीं उतर रहा। डेफिनेशन के मुताबिक दोनों सरफेसेस में से या तो कम से कम एक कर्व हो, वरना दोनों कर्व हो, अदरवाइज उसको हम Lens नहीं कह सकते। तो इसी वजह से इसको हम Lens नहीं कह रहे। डेफिनेशन एक दफा रिपीट कर लेते हैं। Lens is a transparent refracting medium having two surfaces. ये देखो one two one two one two, हर हर Lens की दो सरफेसेस हैं। Having two surfaces of which at least one is curved और बोथ are curved. ठीक है, ऐसे ट्रांसपेरेंट मीडियम को हम क्या बोल देते हैं, Lens कह देते हैं। आगे चलते हैं भाई, Lens के हम टाइप्स डिस्कस करते हैं। ये आ गए हमारे पास टाइप्स की हेडिंग। टाइप्स हमारे पास याद रखिएगा Lens की दो होती हैं, एक होता है Convex lens और एक होता है concave lens. ठीक है, इन दोनों में पहचानने का फर्क मैं आपको बता देता हूं, सुनिएगा गौर से कि Convex को कैसे पहचानना है और कॉन्केव को कैसे पहचानना है। याद रखिएगा, हर वो Lens जो कि मिडिल पोर्शन से, जैसे अगर Lens है तो मिडिल पोर्शन से अगर Lens थिक हो, मोटा हो और उसके किनारे एजेस पतले हो, थिन हो, हर उस Lens को हम कहते हैं Convex. तो Convex को आप कैसे पहचानोगे? अगर वो मिडिल में से थिकर है, थिकर थिक है और उसके किनारे एजेस थिन हो, हर उस Lens को हम क्या बोलेंगे? Convex lens. आइडेंटिफाई करें, पहचानें इनमें से, ये तो Lens ही नहीं है। ठीक है, इसकी बात करते हैं, चेक करते हैं मिडिल में से थिक है या नहीं है। ये देखो, ये इसका मिडिल पोर्शन है और ये इसका एजेस वाला पोर्शन है, किनारे। तो मैं कहूंगा कि यहां पे इसका मिडिल थिक है और इसके एजेस थिन है, तो मैं कहूंगा it is a convex lens. अब मैं ब्लू से जो टिक कर रहा हूं वो Convex के लिए कर रहा हूं, होगा तो सही है वरना नहीं कर दूंगा। अच्छा, इसको चेक करते हैं, क्या ये मिडिल में से थिक है, क्या इसके एजेस थिन है? नहीं, ये उल्टा है, ये मिडिल में से थिन है और इसके एजेस थिक हैं, तो मैं कहूंगा ये Convex नहीं है बल्कि दूसरा टाइप का Lens है, इसको हम कहते हैं कॉन्केव।
concave lens. There are two types ना, Convex and concave. तो हम अभी फिलहाल Convex पे टिक कर रहे हैं, तो मैं कहूंगा ये Convex नहीं है बल्कि ये वाला concave है। फिलहाल Convex को डिस्कस करते हैं। हाँ भाई, क्या ये मिडिल में से थिक है और इसके एजेस थिन है? तो आप बोलेंगे yes it is thicker at the middle and thinner at the edges, तो आप बोलेंगे yes it is a convex lens. इसको चेक करते हैं, मिडिल में से थिक है और एजेस इसकी थिन है, तो मैं कहूंगा अगेन अ Convex lens. इसको चेक करते हैं, मिडिल में से थिन और एजेस थिक, ये Convex lens नहीं है। तो भाई Convex lens को पहचानने का तरीका क्या होगा? मिडिल में से थिक होगा और उसके एजेस जो होते हैं वो हमेशा थिन होते हैं। Let's write the definition. तो आप लिखेंगे it is thicker at the middle, thicker at the middle and thinner at the edges. इसकी एजेस पतले होंगे और इसका थिन वाला, जो उसका मिडिल वाला पोर्शन होगा वो हमेशा इसका थिकर पोर्शन होगा। तो such a lens is called convex lens. अब एक काम ही करते हैं, Convex lens की डायग्राम को भी यहां पर बना देते हैं। Convex lens की डायग्राम को हम इसी टाइप में पढ़ लेते हैं, मतलब इसकी टाइप्स होती हैं, Convex की भी खुद की टाइप होती है, इसको हम कहते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Convex lens. चलें एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आ, हम इसकी डायग्राम बनाते हैं और उसके साथ साथ उसके नाम लिख देते हैं। हमारे पास ये रहा एक Convex lens. हाँ भाई, is it a convex lens? आप बोलेंगे yes sir, it is obviously a convex lens. क्यों? क्योंकि ये मिडिल में से थिक है और इसकी एजेस थिन है। ऐसे Convex lens को, अच्छा एक काम करते हैं, पहले डायग्राम बनाते हैं उसके बाद क्लासिफिकेशन करते हैं, मतलब इसको इसके आपको नेम्स में बताता हूं। एक और बनाते हैं Convex lens. हाँ भाई आ, बताएं, is it a convex lens? आप बोलेंगे yes sir, it is also a convex lens because इसके मिडिल पोर्शन इसका थिक है और इसके एजेस थिन है, तो ये भी Convex lens है। एक और बनाते हैं, ये देखें, हाँ भाई, is it a convex lens? Yes, it is also a convex lens. Again definition के मुताबिक इसका मिडिल पोर्शन थिक है और इसके एजेस थिन है, तो मैं कहूंगा ये भी Convex. इसका मतलब ये तीनों के तीनों Convex lens हैं। तो इसमें फर्क क्या है? इसमें फर्क क्या है इनके क्लासिफिकेशन का, इनके नेम्स का, आप इनको पहचानते कैसे हैं? जो सबसे पहले बना हुआ है ना, मैं कहूंगा कि सबसे पहला वाला है तो Convex, लेकिन इसकी दोनों साइड्स कर्व है, दोनों साइड्स, ये चेक करो, इसकी ये साइड भी और ये साइड, दोनों साइड्स कर्व हैं। तो ऐसे Convex lens को हम कहते हैं बाय Convex lens, या इसका एक नाम और होता है, इसको हम कहते हैं डबल Convex lens. बाय का मतलब भी क्या होता है? डबल। तो बाय वर्ड क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि इसकी दोनों साइड्स क्या है? कर्व है। अब आप बोलेंगे सर क्या ये भी बाय Convex lens है? नहीं, ये बाय Convex नहीं है, इसका एक और नाम है, वो आपको मैं बताता हूं, इसका दूसरा नाम है, इसको हम बाय Convex नहीं कहते हैं, ये है बाय Convex. ठीक है, तो मैं इसके सामने इसका नाम लिख देता हूं, it is called bi, this is part one ना, बाय Convex lens, या इसका एक और नाम होता है, इसको हम कहते हैं और डबल Convex lens, ठीक है, और कर देता हूं, और डबल Convex lens. ये तो हो गई इसकी फर्स्ट क्लासिफिकेशन नंबर वन। ये आ गया नंबर टू। अच्छा, इस नंबरिंग कर देते हैं हम लोग सही तरीके से। ये हो गया क्लासिफिकेशन में सबसे पहला नंबर वन, ये हो गया क्लासिफिकेशन में नंबर टू, और ये हो गया क्लासिफिकेशन में नंबर थ्री। सेकंड वाले को चेक करते हैं। सेकंड वाला है तो कॉन्वेक्स, लेकिन इसकी दोनों साइड्स कर्व नहीं है। इसकी एक साइड प्लेन है, ये देखो लेफ्ट वाली प्लेन है और ये कर्व्ड है। अगर ये प्लेन है और है कॉन्वेक्स तो इसको हम कहते हैं प्लेनो Convex. प्लेनो Convex क्यों? क्योंकि एक साइड इसका प्लेन है, है कॉन्वेक्स लेकिन एक साइड प्लेन है, so it is called plano convex lens. Understood? समझ आ गई बात? थर्ड वाले को चेक करते हैं। अच्छा, थर्ड वाले को आप बोल रहे होंगे सर क्या इसको हम बाय नहीं बोल सकते क्योंकि इसकी भी तो दोनों साइड्स कर्व हैं। चलो, मैंने आपको बताया था Convex lens क्या होता है, वो मिडिल में से थिक होता है, ठीक है, और कॉन्केव कौन सा होता है, अभी मैंने आपको बताया कि कॉन्केव वाला मिडिल में से थिन होता है। मतलब ये वाला जो डायग्राम है, ये वाला जो बना हुआ था ना, ये वाला, ये मिडिल में से थिन है, ये देखो मिडिल में से थिन है और इसकी एजेस थिक है, तो इसका मतलब ये वाला कौन सा है, ये वाला होता है concave lens. आगे लिखवा रहा हूं अभी मैं आपको, तो आप नोट करो, मिडिल में से concave lens मिडिल में से थिक पता है क्यों है? क्योंकि कॉन्केव का जो कर्व पार्ट होता है वो होता है अंदर की साइड, मतलब अगर Lens की सरफेसेस अंदर की तरफ कर्व है, ये अंदर की तरफ कर्व, तो वो मिडिल में से थिन हो जाएगा। और अगर सरफेसेस आउटर कर्व है, मतलब आउटसाइड की तरफ कर्व है, तो वो मिडिल में से थिक हो जाएगा। तो ये वाला मिडिल में से थिक क्यों होता है? क्योंकि इसकी सरफेसेस बाहर की तरफ कर्व होती है, आउटसाइड कर्व होती है। और ये मिडिल में से थिन क्यों होता है? क्योंकि इसकी कर्व सरफेसेस अंदर की तरफ कर्व होती है, अंदर इनसाइड कर्व, समझ रहे हैं? अब आप इसको नोट करें, ये देखें, इसका एक साइड तो बाहर की तरफ कर्व है, है कॉन्वेक्स, और इसका एक साइड अंदर की तरफ कर्व है। इसका मतलब इस Lens में, यानी कि इस Convex lens में कॉन्केव का थोड़ा सा पार्ट शामिल हो गया, समझ रहे हैं? है कॉन्वेक्स, मिडिल में से थिक है मतलब कॉन्वेक्स है, लेकिन इस कॉन्वेक्स में एक साइड क्योंकि इसका अंदर की तरफ कर्व है और अंदर की तरफ कर्व हमेशा कॉन्केव का होता है, तो मैं कहूंगा इस कॉन्वेक्स में शामिल हो गया concave lens. तो पता है इसका नाम क्या होगा? इसको हम कहेंगे कॉन्केवो कॉन्वेक्स। समझ आई बात? तो यहां पर लिख देता है कॉन्केवो Convex lens. देखो जो Lens है उसका नाम एंड में आएगा, है कौन सा? कॉन्वेक्स, और मिक्सचर इसमें किसका आ रहा है? कॉन्केव का आ रहा है, तो आप इसको क्या बोलेंगे? कॉन्केवो Convex lens, ठीक है। तो जो Lens होगा उसका नाम सबसे एंड में आएगा, ऐसे नहीं कॉन्वेक्स को कॉन्केव कर दें, नहीं, जिसका मिक्सचर है कॉन्केवो, Lens कौन सा है? Convex lens है। समझ आई बात? तो ये तो हो गए हमारे पास किसकी, Convex lens की क्लासिफिकेशन। मिडिल में से थिक और इसके एजेस थिन होते हो, ऐसे Lens को हम क्या बोलते हैं? Convex lens. अच्छा, Convex lens के बारे में एक बात ध्यान में रखिएगा, वो ये कि जब भी Convex lens के ऊपर जब भी Convex lens के ऊपर parallel rays of light incident होती हैं, जब भी Convex lens के ऊपर parallel light, uh, rays light incident होती हैं, तो ये वाला Lens जो होता है ये इन तमाम लाइट रेज को एक पॉइंट पे मिला देता है, लाइक this, एक पॉइंट पर मिला देता है। Convex lens का काम है, Convex lens का फंक्शन है कि जब भी इस Lens के ऊपर पैरेलल रेज, ये देखो light ray, light ray, light ray, तो मैं कलेक्टिवली क्या बोलूंगा, rays, rays are coming to incident on convex lens, और ये रेज कैसे आ रही है एक दूसरे के पैरेलल सेम डायरेक्शन में, है ना। तो अगर पैरेलल रेज Convex lens पर पड़ती हैं तो वो Convex lens उन रेज को रिफ्रैक्ट होने के बाद एक पॉइंट पर कन्वर्ज कर देता है। मतलब ये रेज जब Lens से पास हो जाती हैं आफ्टर रिफ्रैक्शन, ये किसी भी एक पॉइंट पर आकर कन्वर्ज हो जाती हैं। तो इसका काम क्या है, पैरेलल रेज ऑफ लाइट को कन्वर्ज करना, कन्वर्ज करना, मिला देना। तो इसी वजह से हमारे पास Convex lens का एक नाम और होता है, इसको हम कहते हैं Converging lens। लिख देते हैं इस पॉइंट को। हम यहां पर क्या लिखेंगे कि convex lens, <clears throat> convex lens converges parallel rays of light, hence, इसी वजह से it is also known as, क्या कहेंगे भाई, it is also known as converging lens। Black से लिख देता हूं, it is also known as converging lens। Note कर लीजिएगा, यहां तक नोट करें। आपको ये पॉइंट समझ आ गया कि Convex lens के ऊपर जब भी पैरेलल रेज फॉल करती हैं तो इसका काम होता है इन तमाम रेज को एक पॉइंट पर मिला देना। तो इसी वजह से, इसके काम की वजह से, कन्वर्ज करने की वजह से इस Convex lens को हम किस नाम से जानते हैं, Converging lens के नाम से जानते हैं। चलते हैं दूसरे Lens की तरफ। दूसरा वाला कौन सा होता है, concave lens। Types of lens में दूसरा वाला कौन सा है, concave lens। ये इसका ओपोजिट है, ये मिडिल में से थिक होता है और इसके किनारे थिन होते हैं, जबकि ये वाला मिडिल में से थिन होता है और इसके एजेस थिक होते हैं। तो देखो लिखा हुआ है lens which is thinner at the middle, यहां पर क्या लिखा था, lens which is thicker at the middle, तो अपोजिट हो गया। इसका मतलब ये हो गया कि ये वाला जो Lens होगा ये मिडिल में से थिन होना चाहिए, पतला होना चाहिए, और इसके एजेस जो हैं वो थिक होने चाहिए। ऐसे Lens को हम क्या बोलते हैं, concave lens। तो एक काम ही करते हैं, क्लासिफिकेशन में इसकी, अ, जो है वो डायग्राम को भी डिस्कस कर लेते हैं। कैसे, यहाँ पर मैं हेडिंग लिख देता हूँ, अ, क्लासिफिकेशन ऑफ concave lens, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ concave lens। चलो एक काम ही करते हैं, एक एक करके डायग्राम बनाते हैं। नंबर वन, ये देखो, नंबर वन में हमारे पास ये आ गया, चेक करो भाई, ये एक Lens है, बिल्कुल Lens है, क्योंकि इसकी दोनों साइड्स कर्व हैं, दोनों साइड्स कर्व हैं। अच्छा, इनसाइड कर्व होने की वजह से इसका जो मिडिल पोर्शन है, ये देखो वो पतला है, थिन है, और इसके एजेस, ये देखो ये एजेस और ये एजेस, इसके किनारे ये मोटे हैं, थिक हैं। तो मैं ऐसे Lens को क्या कहूंगा? concave lens. दूसरा भी बना देते हैं, ये देखें नंबर टू, आ, ये रहा, ये इसके एजेस आ गए, ये इसके एजेस आ गए और ये इसका मिडिल पोर्शन आ गया लाइक this. अब आप नोट करें, है तो Lens, बिल्कुल Lens है, क्योंकि एटलीस्ट इसका वन साइड कर्व है, कर्व है, लेकिन क्योंकि ये मिडिल में से थिन है और इसके एजेस थिक हैं, एजेस ये देखो थिक हैं और मिडिल में से थिन है, तो मैं इसको भी क्या कहूंगा, इसकी तरह ये कौन सा Lens है? concave lens है। एक और बना देते हैं, नंबर थ्री, नंबर थ्री, ये आ गए इसके, ये आ गए इसके एजेस, किनारे, ठीक है। Then ये आ गया इसका कर्व पाथ और अगेन ये आ गया इसका कर्व पाथ, ठीक है। अब आप नोट करें, आ, है तो Lens क्योंकि इसके दोनों साइड्स कर्व हैं, ये आउटर और ये इनवर्ट, लेकिन क्योंकि मिडिल में से थिन है और इसके एजेस थिक हैं, ये देखो मिडिल में से थिन और एजेस थिक, तो इनकी तरह ये भी क्या हो गया, ये वाला भी क्या हो गया, concave lens. अच्छा, इसका नाम क्या होना चाहिए? अच्छा, है तो तीनों concave lens, जैसे ये तीनों की तीनों Convex है, सारे के सारे मिडिल में से थिक हैं तो सब Convex हैं, ये सारे मिडिल में से थिन है तो सब कॉनकेव है। अब इनके नेम्स लिखने हैं, तो मैं ये कहूंगा कि क्योंकि इसके दोनों साइड्स कर्व हैं तो इस वाले को हम क्या बोलेंगे, बाय कॉनकेव, जैसे हमने इसको कहा था बाय Convex, है ना। तो मैं यहां पर इसका नाम लिख देता हूं, it is called biconcave lens, biconcave lens, या इसका दूसरा नाम क्या होना चाहिए, होना चाहिए, डबल concave lens. डबल का मतलब, बाय का मतलब दोनों साइड्स का कर्व होना सेम सेम सीन के अंदर, मतलब सेम कंडीशन के अंदर, ठीक है ना। तो अगर एक आउटर है तो दूसरा भी आउटर है तो बाय Convex, एक इनवर्ट कर्व है दूसरा भी इनवर्ट कर्व है तो बाय concave lens, ठीक है। तो इसका दूसरा नाम और double concave lens. Okay, is it clear? Second वाले को डिस्कस करते हैं। हाँ भाई, है तो concave lens, लेकिन इसका एक साइड प्लेन है, तो मैं क्या कहूंगा, प्लेनो concave lens. जैसे ये देखो था Convex लेकिन एक साइड प्लेन था तो प्लेनो Convex, लेकिन ये है कौन सा, कॉनकेव, तो क्या बनेगा, plano concave lens, plano concave lens. Is it clear? Third one, third one को चेक करते हैं। इसको आप बाय कॉनकेव नहीं कह सकते, मैंने आपको बताया बाय की कंडीशन कब आएगी, जब दोनों कर्व, या तो दोनों कर्व बाहर हो तो बाय Convex, या दोनों कर्व अंदर हो तो बाय कॉनकेव। अगर एक बाहर हो एक अंदर हो तो इसको बाय यूज नहीं करेंगे। चलो अब चेक करते हैं है कौन सा, है तो Convex, सॉरी है तो कॉनकेव, लेकिन चेक करो इसका एक साइड बाहर की तरफ कर्व है। आपको पता है बाहर की तरफ कर्व है, इसका मतलब वो Lens कौन सा होता है, Convex, क्योंकि Convex वो Lens होता है जिसका स्फेरिकल यानी कि कर्व सरफेस बाहर की तरफ होता है। तो मैं कहूंगा है तो कॉनकेव, लेकिन एक साइड इसका क्योंकि बाहर की तरफ कर्व है तो इस कॉनकेव में मिक्सचर आ गया Convex का, तो इसका नाम क्या बनना चाहिए, तो आप बोलेंगे सर कॉन्वेक्सो कॉनकेव।
जैसे इसको हमने कहा कहा था, है तो Convex लेकिन मिक्सचर आ गया कॉन्केव का, तो क्या नाम पड़ा? कॉन्केवो Convex. तो इसको क्या कहेंगे हम? कॉन्वेक्सो कॉन्केव। तो इसका नाम लिख देते हैं convexo convex, sorry concave lens. Understood, clear है? इसका मतलब हमारे पास Lens क्या होता है, Lens की डेफिनेशन लिखी हुई है, Lens की टाइप्स कौन कौन सी होती है, Convex और कॉन्केव, मिडिल में से थिक, मिडिल में से थिन। हाँ, Convex की classification double convex, plano convex, concavo convex. Then, uh, इसकी क्लासिफिकेशन में हमारे पास बाय यानी कि डबल कॉन्केव, प्लेनो कॉन्केव और कॉन्वेक्सो कॉन्केव। इसका फंक्शन क्या था, जब इसके ऊपर पैरेलल रेज फॉल कर रही थी तो ये उन लाइट रेज को मिला रहा था, कन्वर्ज कर रहा था। वो इसका अपोजिट करता है, वो मिलाता नहीं है बल्कि फैला देता है, डाइवर्ज कर देता है। तो देखो बना के दिखाता हूं। ये देखें, हमारे पास अगर एक concave lens हो, ये रहा concave lens, और इसके ऊपर पैरेलल, पैरेलल रेज को आप फॉल करें, these are parallel rays of light, ये पता है इनको ऐसे फैला देता है। तो ये देखें, इस वाली कंडीशन में लाइट रेज पैरेलल आ रही थी, Lens को पास करने के बाद मिल गई, कन्वर्ज हो गई, तो इसका नाम क्या रखा हमने? Converging. इस वाले में चेक करो, पैरेलल रेज आ रही है और Lens को पास करने के बाद फैल गई, डाइवर्ज हो गई, तो इसका नाम क्या होना चाहिए? इसका नाम क्या होना चाहिए? Diverging lens. तो convex lens is also called converging and concave lens is also called diverging. तो मैं यहां पर लिख देता हूं इसकी, अ, इसका पॉइंट आप लिखेंगे, अ, concave lens diverges parallel rays of light, parallel rays of light, hence it is also called, क्या कहते हैं? Diverging lens. ब्लैक से लिख रहा हूं, हाईलाइट कर देता हूं, Diverging lens. यहां तक बात क्लियर है? इसको नोट करें, आगे चलते हैं।
अब चलते हैं Lens की टर्म्स की तरफ, Terminology of lenses. ठीक है, बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, याद रखिएगा इनको, आगे बहुत काम आने वाली हैं टर्म्स। हमने क्या पढ़ा अभी तक? Lens का इंट्रोडक्शन कि Lens क्या होता है और Lens की टाइप्स, इन दोनों को पढ़ने के बाद अब हम जा रहे हैं टर्म्स की तरफ। सबसे पहली और बेसिक टर्म हमारे पास आती है, इसको हम कहते हैं center of curvature. Center of curvature क्या होना चाहिए? तो देखें आपके सामने एक डायग्राम से मैं इस बात को क्लियर करता हूं। हमारे पास एक Lens हो, ये रहा हमारे पास एक Lens, एक वक्त में मैं बना देता हूं पहले Convex, ये रहा हमारे पास एक convex lens आ गया। ठीक है, पहले Convex को डिस्कस कर लेते हैं। ये convex lens है, कैसे पता चल रहा है? मिडिल में से थिक और इसके एजेस थिन हो गए। अच्छा, किसी भी Lens का जो स्फेरिकल सरफेस होता है, जैसे ये स्फेरिकल सरफेस है, ये स्फेरिकल सरफेस है, अगर आप इस स्फेरिकल सरफेस को कंप्लीट करना चाहें तो आपको पता चलेगा ये स्फेरिकल सरफेस जो है वो किसी एक स्फीयर का हिस्सा है, किसी एक स्फीयर का। Let, let, let me complete. मैं अगर इस स्फेरिकल सरफेस को कंप्लीट करना चाहूं तो मुझे पता चलेगा कि ये एक स्फीयर का हिस्सा है, ये इसको कंप्लीट कर देते हैं, कोशिश करते हैं कि एक अच्छा सा स्फीयर बन जाए। ये रहा एक स्फीयर, हो गया कंप्लीट। इसका मतलब ये हुआ था Convex lens, लेकिन Convex lens का ये जो लेफ्ट वाला स्फेरिकल सरफेस था इसको मैंने कंप्लीट किया तो मुझे एक स्फीयर मिल गया। इसका मतलब किसी भी Lens का जो स्फेरिकल साइड होता है, स्फेरिकल सरफेस होता है, वो किसी स्फीयर का एक छोटा सा पार्ट होता है। अगेन एक काम करते हैं, ये देखो राइट वाला पार्ट दिख रहा है आपको, इसको भी कंप्लीट करते हैं। ये देखो अगर मैं इस राइट वाले पार्ट को भी कंप्लीट करूं तो अगेन आपको एक क्या मिल जाएगा, एक आपको स्फीयर मिल जाएगा, लाइक this. ये देखिए अजीब सा बन रहा होगा, जो भी है खैर स्फीयर मिल जाएगा आपको। तो अब आप नोट करें, हमारे पास था Convex lens, मैंने जब उस Convex lens की एक साइड को कंप्लीट किया तो मुझे एक स्फीयर मिल गया और दूसरी साइड को कंप्लीट किया तो मुझे दूसरा भी स्फीयर मिल गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि किसी भी Lens, भले वो Convex हो भले वो कॉनकेव हो, अभी बना के दिखा देता हूं, किसी भी Lens की जो स्फेरिकल सरफेस होता है वो स्फेरिकल सरफेस एक पूरे स्फीयर का एक छोटा सा हिस्सा होता है, छोटा सा पार्ट होता है। तो भाई Lens का स्फेरिकल पार्ट जिस स्फीयर का हिस्सा होता है उस स्फीयर के सेंटर को हम कहते हैं Center of curvature. जैसे कि Convex lens था, मैं इसको हाईलाइट करता हूं, ये देखें ये था क्या, ये Convex lens है, ये Convex lens बना हुआ है आपके सामने, हाईलाइट कर रहा हूं, ये देखो it is a convex lens. अगर आपको याद हो तो मैंने डायग्राम Convex lens से स्टार्ट की थी। It is a convex lens. Convex lens का स्फेरिकल पार्ट जिस स्फीयर से बना हुआ तो बना हुआ होता है उस स्फीयर के सेंटर को हम कहते हैं center of curvature. This is center of curvature denoted by C. दोबारा Convex lens का ये वाला स्फेरिकल पार्ट बना हुआ है एक स्फीयर से, तो मैं इस स्फीयर के सेंटर को ही क्या कहूंगा, center of curvature represented by C. समझ आई बात? concave lens, concave lens की एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। ये देखो और, और कंफर्म हो जाएगा। ये रहा मेरे पास एक concave lens, छोटा सा बना देते हैं। ये रहा मेरे पास एक concave lens, ठीक है। कॉनकेव की भी दो पार्ट्स हैं, दो सरफेसेस हैं, एक सरफेस स्फेरिकल ये रहा, एक सरफेस स्फेरिकल ये रहा। अच्छा, कंप्लीट करना चाहें अगर आप इसको ये देखें, अगर मैं इसको कंप्लीट करना चाहूं इस वाले स्फेरिकल पार्ट को, तो ये देखें ये कंप्लीट हो गया। इस वाले को कंप्लीट करना चाहो तो ये देखो ये भी कंप्लीट हो गया। एक बड़ा एक छोटा बन सकता है क्योंकि रफ सी डायग्राम है। तो आप नोट करो कि इस concave lens के जो स्फेरिकल पार्ट है, ये स्फेरिकल पार्ट भी एक स्फीयर का हिस्सा है, तो इस स्फीयर के इस सेंटर को मैं Center of curvature कहूंगा। जिस स्फीयर से Lens का स्फेरिकल पार्ट बना हुआ हो उस स्फीयर के सेंटर को ही हम क्या बोलते हैं, Center of curvature. ये देखो Lens का ये वाला पार्ट स्फेरिकल था और ये स्फेरिकल पार्ट खुद इस स्फीयर का हिस्सा था, तो मैं इस स्फीयर के सेंटर को ही क्या बोलूंगा, Center of curvature. बात समझ आई? डेफिनेशन लिख देते हैं।
ये आ गई हमारे पास definition along with the diagrams. क्या लिखा हुआ है अभी जो समझाई मैंने आपको बात, इसको लिख दी मैंने। It is a centre of the sphere. Center of curvature क्या है? ये स्फीयर का सेंटर होता है। जाहिर सी बात है सेंटर किसका, स्फीयर का, सर्किल का। ऐसे स्फीयर का सेंटर जिस स्फीयर में से आपने Lens का स्फेरिकल सरफेस बनाया हुआ हो।
ऐसे सेंटर को हम क्या बोलेंगे? Center of curvature. ये डेफिनेशन आप लिख सकते हैं, मतलब it is a centre of the sphere, मतलब Center of curvature एक स्फीयर का, एक मतलब एक सर्किल का सेंटर है, ऐसे स्फीयर का जिस स्फीयर में से आपने Lens का, आपने Lens का स्फेरिकल सरफेस निकाला हुआ हो, बनाया हुआ हो, ऐसे सेंटर को हम कहते हैं Center of curvature. डायग्राम बनी हुई है, Convex की भी बनी हुई है, कॉन्केव की बनी हुई है। देखो Convex की दो साइड्स हैं, इस वाली साइड को कंप्लीट करोगे तो स्फीयर मिलेगा, इस स्फीयर का सेंटर Center of curvature, इस वाली साइड को कंप्लीट करोगे तो स्फीयर मिलेगा, इस स्फीयर का centre center of curvature. Again concave, concave की ये वाली राइट वाली साइड, इसको कंप्लीट करोगे तो स्फीयर मिलेगा, उसका सेंटर Center of curvature. ये वाली साइड को, ये देखो ये लेफ्ट, इसको कंप्लीट करोगे तो स्फीयर मिलेगा, इस स्फीयर का सेंटर Center of curvature. तो ये तो कहानी है किसकी, Center of curvature की। आगे चलते हैं सेकंड टर्म की तरफ, इसको हम कहते हैं रेडियस, radius of curvature. अगर आपको Center of curvature समझ आ गया ना तो आपको radius of curvature समझने में कोई मुश्किल नहीं होगी। Radius of curvature उसी स्फीयर का, आप सुन लो, सेंटर समझ आ गई, सेंटर मिल गया आपको, सेंटर कहां पर है, आप किसी का भी बना सकते हो। ये देखो प्लेनो, प्लेनो <clears throat> Convex, इसको कंप्लीट करो आपको स्फीयर मिल जाएगा। इसका सेंटर क्या कहलाएगा, centre of curvature. Again plano concave, ये देखो प्लेनो कॉन्केव, इसको कंप्लीट करो आपको स्फीयर मिल जाएगा। इस स्फीयर का सेंटर क्या कहलाएगा, Center of curvature सी, और ये सी आ गया। अच्छा, अब रेडियस क्या होता है? ओ भाई उसी स्फीयर का जो रेडियस होगा उसको हम radius of curvature कह देंगे। ये देखो ये स्फीयर जिससे आपने Lens का सरफेस बनाया, Lens का स्फेरिकल पार्ट बनाया, इसी के रेडियस को, ये इसको हम radius of curvature कह देते हैं। Radius of curvature मतलब ये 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 radius of curvature सब तरफ क्या होता है, बराबर होता है। अगेन ये स्फीयर है जिसमें से आपने Lens का स्फेरिकल सरफेस बनाया हुआ है, इसी स्फीयर का ये Center of curvature है और इसी को हम क्या बोल देते हैं, radius of curvature. This is called radius of curvature. तो इसी डेफिनेशन को आप यहां पर कंटिन्यू कर सकते हैं। It is the radius of the, लिख देते हैं, चलो लिख देते हैं, बताएं क्या आपको, लिख देते हैं। It is the radius, it is the radius of sphere. ये स्फीयर का रेडियस है, कौन से स्फीयर का, ऐसे स्फीयर का जिसमें से आपने Lens के स्फेरिकल सरफेस को बनाया हुआ हो। It is the radius of the sphere from which, from which the spherical, from which the spherical surface of a lens is obtained. Got it? Clear है, अंडरस्टूड है, ठीक है। इसकी डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसकी डायग्राम आपके सामने यहीं पर ही मौजूद है। चलो चाहो तो मैं यहां पर इसी डायग्राम में रेडियस आपको बना के दिखा देता हूं। ये दिख रहा है आपको, ये ये देखो ब्लू लाइन से, this is this is called radius of curvature. ये दिख रहा है आपको, ये ये चलो यहां बना देते हैं, देखो this is called radius of curvature, this is called radius of curvature, nothing else. तो जिस स्फेयर का सेंटर था उसी स्फेयर का रेडियस, उसको हम क्या बोल देते हैं, radius of curvature. यहां तक बात क्लियर है, आगे चलते हैं, इसको नोट कर लें। नंबर थ्री, नंबर थ्री हम कहते हैं principal axis. आप नंबरिंग आगे पीछे कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इसके अंदर, आपको बस टर्म्स पता होनी चाहिए। आप principal axis पहले समझ लो, centre of curvature, radius of curvature बाद में समझ लो, कोई आगे पीछे करने का कोई इशू नहीं है। खैर, principal axis क्या होता है, देखें हमें पता चला कि किसी भी Lens, ये देखो Convex lens के इस साइड भी Center of curvature है सी, और इस साइड पर Center of curvature है, दोनों साइड्स पर सी है। अगेन concave lens के दोनों साइड्स पर सी और यहां पर भी सी आ रहा है। जैसे अगर मैं यहां पर बनाना चाहूं, ये देखें मैंने यहां पर एक Convex lens बनाया, ये रहा Convex lens, ठीक है। मैं कहूंगा कि इस साइड पर भी इसका Center of curvature कहीं पर होगा, जाहिर सी बात है जब आप इसके स्फीयर को कंप्लीट करोगे तो आपको यहाँ कहीं मिल जाएगा, इस वाले साइड को कंप्लीट करोगे तो Center of curvature यहाँ कहीं मिल जाएगा। ऐसा है। इसी तरीके से कॉन्केव का होता है, ये concave lens आ गया, इसका Center of curvature यहाँ पर कहीं होगा, इसी को कंप्लीट करोगे तो यहाँ पर कहीं Center of curvature होगा ये, ठीक है। अब principal axis क्या है भाई? principal axis एक ऐसी स्ट्रेट लाइन होती है जो Lens के दोनों तरफ वाले Center of curvature को ज्वाइन कर दे, एक ऐसी स्ट्रेट इमेजिनरी लाइन। ऐसा नहीं है कि आप कोई Lens लेकर आओगे तो उसके साथ साथ कोई लाइन आ रही होगी, नहीं, ये इमेजिनरी होती है, ये हम ड्रॉ करते हैं इमेजेस को और ऑब्जेक्ट्स को ड्रॉ करने के लिए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन होती है, याद रखिएगा। जैसे मैकेनिक्स में, मैकेनिक्स में हम लोग क्या पढ़ते हैं, तीन एक्सिस होते हैं, एक होता है एक्स एक्सिस, एक होता है वाई एक्सिस, एक होता है जेड एक्सिस। तो यहां पर एक्स वाई जेड एक्सिस नहीं होते, यहां पर होता है principal axis, है ना। principal axis एक ऐसी इमेजिनरी स्ट्रेट लाइन जो कि Lens के दोनों तरफ वाले Center of curvature को ज्वाइन कर दे, इनको पास होती हुई जा रही हो, ऐसी स्ट्रेट लाइन को हम क्या बोलते हैं, principal axis. Let's write its definition. Definition लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे आप लोग? आप लिखेंगे इट इज अ स्ट्रेट, या आ गई इसकी डेफिनेशन, क्या लिखी हुई है, it is a straight line जो कि पास करती हो, passing through the two centres of curvature, मतलब Lens के उधर इधर दोनों जो Center of curvature हो उसको ज्वाइन कर दे, पास कर दे, ऐसी स्ट्रेट लाइन को हम क्या बोलते हैं, principal axis. डायग्राम के जरिए बना के चेक करते हैं। ये देखें जनाब, मैं यहां पर इसको मिटा देते हैं, फिर डायग्राम बना लेते हैं। ये देखें मैंने यहां पर बनाया एक Convex lens, थोड़ा सा और करीब बना देते हैं ताकि जगह हो जाए। ये मैंने बनाया एक Convex lens, ठीक है, और इसके इस तरफ भी सी Center of curvature, इस तरफ भी सी Center of curvature, दोनों तरफ है, ठीक है ना। इसको इमेजिन कर लेना, इससे पता चल जाएगा आपको। ऐसी स्ट्रेट लाइन, ये देखो मैं डॉटेड लाइन बना रहा हूं, ये रीच, ऐसी स्ट्रेट लाइन जो इन दोनों Center of curvature को ज्वाइन कर दे, पास हो रही हो, ऐसी स्ट्रेट लाइन को हम क्या बोलते हैं, principal axis, ठीक है, principal axis. इसी तरीके से ये रहा concave lens, ये रहा concave lens, इसके इस तरफ भी सी होगा Center of curvature, इसके इस तरफ भी सी होगा Center of curvature. ऐसी स्ट्रेट लाइन जो इन दोनों, इस कॉन्केव के दोनों Center of curvature को पास कर रही हो, ये रहा सी, ये रहा सी, ये रहा इसका सी, ये रहा इसका सी। तो ऐसी स्ट्रेट लाइन को हम क्या बोलते हैं? Principal axis. तो इसका मतलब यहां पर principal axis कौन सा वाला है? Principal axis आपको कहां नजर आ रहा है? Principal axis आपको एक तो ये लाइन नजर आ रही है Convex lens की, और principal axis आपको ये लाइन नजर आ रही है concave lens की। तो it is a straight line, ये हमेशा लाजमी बनाएंगे हम लोग। ये एक ऐसी स्ट्रेट लाइन होती है जो कि किसी भी Lens के दोनों Center of curvature को पास कर जाए, क्रॉस कर जाए। ऐसी स्ट्रेट लाइन को हम क्या बोलते हैं? Principal axis. आगे चलते हैं, आगे हम लोग डिस्कस करते हैं नंबर फोर पे। नंबर फोर, pole. यह आ गया हमारी फोर्थ टर्म, pole को डिस्कस करते हैं। अच्छा देखो, एक होता है pole और एक होता है Optical Center. Pole और Optical Center दोनों में एक माइनर सा डिफरेंस है। हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको एक समझते हो, एक ही चीज समझते हो, लेकिन ये एक नहीं है। pole एक अलग चीज है और Optical Center एक अलग चीज है। Optical Center फिफ्थ पे लिखूंगा मैं यहां पर। एक काम करते हैं, एक ही डायग्राम में दोनों को समझते हैं क्या होता है। ये देखो, आ, ये मैंने बनाया Convex lens, ठीक है, ये आ गया Convex lens. अच्छा, ये आ गया इसका principal axis हमेशा, और principal axis पर मतलब वो principal axis क्या होता है, जो दोनों Center of curvature को ज्वाइन कर दे या पास कर रहा हो, ठीक है, ये हो गया principal axis. अच्छा, principal axis पर Lens का जो स्फीयर का सेंटर होता है, मतलब एक होता है, एक होता है Lens का सेंटर, मतलब एक कंप्लीट Lens है और उसका सेंटर, और एक होता है Lens का जो स्फेरिकल सरफेस है उसका सेंटर। Lens के स्फेरिकल सरफेस के सेंटर को हम pole कहते हैं, जबकि पूरे के पूरे Lens के सेंटर को हम Optical Center कहते हैं। डिफरेंस समझ आया? माइनर सा डिफरेंस है। और थिन Lenses के अंदर मतलब ये तकरीबन एक ही कंसीडर किए जाते हैं। थिन Lens मतलब क्योंकि वो थिन होते हैं तो इनको एक ही कंसीडर किया जाता है, लेकिन ये एक नहीं है, माइनर सा डिफरेंस आ रहा है। क्या बता रहा हूं मैं, ये देखो, एक सेंटर में बना रहा हूं यहां पर, ये एक सेंटर है, और एक सेंटर में बना रहा हूं यहां पर, ये एक सेंटर है। ये वाला सेंटर किसका है? ये कंप्लीट Lens का सेंटर है। और ये वाला सेंटर किसका है? इस Lens के इस वाले स्फेरिकल सरफेस का, स्फेरिकल सरफेस का सेंटर, इसको हम कहते हैं pole. तो जनाब जो pole होता है ना, वो स्फेरिकल सरफेस का जो सेंटर होता है और principal axis के ऊपर, उसको हम कहते हैं pole. और पूरे के पूरे, पूरे के पूरे Lens का जो सेंटर होता है, और वो भी कहां पर होगा? pole पे, ऑन the pole, उसको हम कहते हैं Optical Center. तो it is P, ये पी है, और it is O, ये ओ है। एक छोटा सा डिफरेंस है, दोनों के दोनों सेंटर्स हैं। एक सेंटर स्फेरिकल सरफेस का है, सरफेस का सेंटर pole, जबकि एक सेंटर पूरे के पूरे Lens का सेंटर है, उसको हम कहते हैं Optical Center. तो दोनों की डेफिनेशन लिख लेते हैं। It is, definition क्या होगी? It is the centre. ये दोनों डेफिनेशन मैंने लिख दी, pole की डेफिनेशन, Optical Center की डेफिनेशन। pole सेंटर होता है स्फेरिकल सरफेस का, जबकि Optical Center सेंटर होता है पूरे के पूरे Lens का। और ये दोनों जो पॉइंट्स हैं ये हमेशा आपको कहां मिलेंगे? Principal axis पर मिलेंगे। Principal axis, ये जो हमने लाइन बनाई है, जो समझी हमने। अब चलो ढूंढते हैं, इस डायग्राम में ढूंढते हैं कि हमारे पास pole कहां पर है और Optical Center कहां पर है। ये देखो, अगर मैं इस स्फेरिकल सरफेस का pole पर, सॉरी principal axis पर सेंटर निकालूं तो ये वाला, ये वाला सेंटर, स्फेरिकल सरफेस का सेंटर principal axis पर, इसको हम कहेंगे pole, पी फॉर pole. अच्छा, इसी principal axis पर इस पूरे Lens का खुद का सेंटर ये है, Lens का सेंटर, इसको मैं कहूंगा O for optical, optical centre, ये Optical Center है। यहां तक बात समझ आई कि pole में और ज्योमेट सॉरी Optical Center में एक थोड़ा सा डिफरेंस होता है, माइनर सा। इसको ज्यादातर एक ही कंसीडर किया जा रहा होता है क्योंकि हम जो डील करते हैं वो थिन Lenses को करते हैं। थिन Lenses का मतलब जो pole है वो तकरीबन ही Optical Center के बहुत करीब हो रहा होता है, समझ रहे हैं? आगे चलते हैं, इसको नोट कर लें। नंबर सिक्स पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं focal point या principal focus को, principal point, principal focus या focal point को, ठीक है। डिप, डिप, इसको डिनोट हम करते हैं कैपिटल एफ से, कैपिटल एफ से। अच्छा, अगर मैं Convex lens की बात करूं तो हमने टर्म से पहले एक बात पढ़ी थी कि Convex lens जो होता है वो पैरेलल रेस को एक पॉइंट पे मिला देता है, कन्वर्ज कर देता है। जिस पॉइंट पर पैरेलल रेज, पैरेलल रेज जिस पॉइंट पर आकर मिल जाए, Lens को पास करने के बाद मिल जाए, उस पॉइंट को ही हम कहते हैं focal point. तो ये देखें, पैरेलल रेज थी, Convex lens को पास करने के बाद यहां पर मीट कर रही है, मिल रही है, इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे? Focal point, यानी कि capital F. This is called principal focus या focal point. अच्छा, इसी तरीके से अगर मैं कॉन्केव का चेक करना चाहूं, हालांकि कॉन्केव तो जो है वो कन्वर्ज नहीं करता, वो डाइवर्ज करता है, तो अब आप बोलेंगे सर कॉन्केव का कहां पर होना चाहिए focal point? तो देखें, अगर हम पैरेलल रेस को फॉल कर रहे हैं कॉन्केव पर तो ये कन्वर्ज की बजाय डाइवर्ज कर रहा है, लेकिन अगर हम इन डाइवर्जिंग, डाइवर्जिंग रेस को बैकवर्ड एक्सटेंड करना चाहें, बैकवर्ड, ये देखो अगर मैं इसको बैकवर्ड एक्सटेंड करना चाहूं लाइक this, ये बैकवर्ड एक्सटेंड हो, ये यहां पर आके मिल जाएगा, और अगर इसको भी बैकवर्ड एक्सटेंड करें तो ये लाइट रे भी यहां पर आके कहीं ना कहीं मिल जाएगी। तो इसका मतलब ये हो गया कि concave lens लाइट रेस को वैसे तो कन्वर्ज नहीं करता, एक्चुअल कन्वर्ज नहीं करता, लेकिन वो लाइट रेस जो डाइवर्ज हो गई वो ऐसे अपीयर होती हैं कि वो किसी एक पॉइंट से आ रही हैं। मतलब वो जो डाइवर्ज्ड लाइट रेज है वो ऐसा लगता है कि वो किसी एक पॉइंट से निकलती हुई आ रही है। तो जिस वो पॉइंट से निकलती हुई आ रही होती है वो कॉन्केव का focal point होता है, जहां पर वो अपीयर टू बी कन्वर्ज होती हैं। It is appear to be converge, और यहां पर एक्चुअल Converging है, लाइट रेज खुद मिल रही हैं, और यहां पर लाइट रेज मिल नहीं रही, लेकिन it is appearing to be merged, मतलब मीट, हम यहां पर कहते हैं इसको, ये अपीयर हो रही है कि यहां पर वो कन्वर्ज हो रही है। तो कॉन्केव, कॉन्केव के लिए जो focal point होता है वो उसी सेम साइड पर होता है। ये रहा focal point, अ, किसका, concave lens का। तो भाई कॉन्केव, अ, सॉरी, अ, अपना principal focus या focal point क्या हो गया, एक ऐसा पॉइंट जिस पॉइंट पर पैरेलल रेज मीट हो जाएं, मिल जाएं, इसको हम focal point कहते हैं, या appear, parallel rays appear to meet हो, या यूं कह लो कि जो डाइवर्ज रेज है वो आपको ऐसा लगे कि वो किसी एक पॉइंट से होती हुई आ रही हो, तो उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, focal point. तो इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। डेफिनेशन में आप क्या लिखेंगे, it is, it is a point. और अच्छा ये जो पॉइंट है ये भी कहां पर होगा, ऑन the principal axis. ये जितने भी पॉइंट्स आप पढ़ रहे हैं, Center of curvature हो गया, Optical Center हो गया, pole हो गया, focal point हो गया, मजे की बात ये, ये सारे के सारे पॉइंट, जो पॉइंट्स हैं वो लाई करते हैं एक ही लाइन पर, और वो एक मेन लाइन कौन है, principal axis. कितनी इंपॉर्टेंट लाइन हो गई ना ये, कि मतलब इसी लाइन के ऊपर सारे पॉइंट्स आ जाते हैं, सारा खेल सारा गेम इस लाइन का है। ये नहीं बनाओगे डायग्राम नहीं ड्रॉ कर सकते। So it is a point on the principal axis, principal axis at which, जहां पर क्या होता है, at which parallel rays of light either converge. अच्छा ईदर का वर्ड क्यों आया मैं आपको बताता हूं। ईदर कन्वर्ज, या तो कन्वर्ज हो जाए और अपीयर टू कन्वर्ज, वो देखो अपीयर टू कन्वर्ज मतलब वैसे वो डाइवर्ज हो गई, लेकिन अगर आप इनको बैकवर्ड एक्सटेंड करो तो आपको ऐसा लगेगा वो डाइवर्ज लाइट भी मिल रही है, कहीं पीछे जाके मिल जाएंगी। तो यहां पर वर्ड यूज किया जाएगा parallel rays of, uh, parallel rays of light either converge, मतलब जो कन्वर्ज होंगी वो किस सेंस में होगी, Convex के सेंस में, और अपीयर टू कन्वर्ज, और अपीयर टू कन्वर्ज किस सेंस में होगी, कॉनकेव के सेंस में, appear to converge, full stop. समझ आई बात? तो यहां पर दो बातें आ गई हैं। तो देखो it is a point on the principal axis, जहां पर क्या होता है, at which parallel rays of light या तो कन्वर्ज हो जाएं, कन्वर्ज किसके सेंस में होगी, Convex के सेंस में, बाकायदा कन्वर्ज हो रही हैं, और अपीयर टू कन्वर्ज, और ये किस सेंस में होगा, जब आपके पास Lens कौन सा होगा, concave lens होगा। तो जनाब ये हो गया हमारे पास focal point. चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, इसको नोट कर लें। सिक्स के बाद नंबर सेवन, Focal length. एक होता है focal point और एक होता है Focal length. Focal point का मतलब पॉइंट है जहां पर लाइट रेज मिल रही है, पैरेलल रेज मिल जाएं, उसको focal point कहते हैं। लेकिन Focal length का मतलब, लेंथ का मतलब डिस्टेंस होता है, ठीक है ना। तो अगर मैं Focal length की बात करूं तो भाई ये डिस्टेंस होता है focal point से लेकर Optical Center तक का। Optical Center से लेकर focal point तक का ये जो फासला आ रहा है, ये जो डिस्टेंस आ रहा है, इस डिस्टेंस को हम कहते हैं Focal length. क्यों? क्योंकि लेंथ आ रहा है, लेंथ का मतलब फासला, लेंथ का मतलब डिस्टेंस। अगेन ये चेक करो, ये concave lens, इसका Optical Center ये रहा और ये इसकी focal point ये रही। तो यहां से लेकर यहां तक ये जो डिस्टेंस आ रहा है इसको मैं क्या कहूंगा, Focal length. तो देखें डायग्राम में, बल्कि डेफिनेशन देखो, the distance between optical centre यानी कि ओ से लेकर एफ तक का, ओ से लेकर एफ principle focus तक का जो डिस्टेंस होता है उसको हम कहते हैं Focal length.
Focal point को रिप्रेजेंट करना हमेशा कैपिटल एफ से, वो क्योंकि वो पॉइंट है। Focal length को हमेशा रिप्रेजेंट करना स्मॉल एफ से, क्योंकि ये डिस्टेंस है, क्योंकि ये लेंथ है। चलो यहां पर चेक करते हैं, ये रहा Convex, ये रहा concave, डायग्राम बिल्कुल सेम बनी हुई है, यहां पर कन्वर्ज हो रही है और ये इसका Optical Center यानी कि ओ, इस Optical Center से लेकर इस एफ पॉइंट तक का जो डिस्टेंस आ रहा है, ये वाला डिस्टेंस एफ तक का, ये वाला डिस्टेंस ओ से लेकर एफ तक का जो डिस्टेंस आ रहा है, इसको हम कहते हैं Focal length. अगेन ये रहा कॉनकेव का focal point और ये रहा कॉनकेव का Optical Center, ये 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 रहा, ये देखो। तो इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस आ रहा है, ये वाला डिस्टेंस, इसको हम क्या बोलेंगे, Focal length. तो जनाब Optical Center से focal point, optical Center से focal point तक का डिस्टेंस, इन दोनों को, इन दोनों को हम क्या बोलेंगे, Focal length. लेकिन एक बात नोट करें, Convex lens का Focal length हमेशा पॉजिटिव होता है, concave lens का Focal length हमें, Focal length हमेशा नेगेटिव होता है, ठीक है। वो क्यों? Convex का Focal point हमेशा आगे उस तरफ जाता है, देखो लाइट रेज ऐसी आ रही है और Focal length भी उस तरफ है, यूं यूं है, यूं जा रही है उस तरफ। तो Focal length अगर Convex होगा तो पॉजिटिव होगा, जबकि ये देखो कॉनकेव की लाइट रेज ऐसे आ रही है और इसका Focal length जो है वो Optical Center से पीछे की तरफ है, पीछे की तरफ है ना, ऑपोजिट के सेंस में। तो याद रखिएगा कॉनकेव का Focal length नेगेटिव होता है क्योंकि इसका focal point same side पर बन जाता है, जबकि Focal length Convex का हमेशा पॉजिटिव होता है क्योंकि वो दूसरी साइड पर होता है, ऑपोजिट साइड पर होता है, सॉरी अदर साइड पर होता है। समझ आ रही है बात? तो इस पॉइंट को हम यहां पर लिख देते हैं कि Focal length कैसे लिखेंगे, Focal length नेगेटिव। अच्छा वही पॉइंट मैंने आपको जो समझाया वो पॉइंट यहां पर लिख दिया। Focal length Convex की पॉजिटिव होगी while of concave lens is negative. Concave की नेगेटिव और Convex की Focal length पॉजिटिव होती है। देखो डायग्राम मैंने लिख दिया मैंने, F positive for convex lens and F negative for concave lens. Concave की नेगेटिव और Convex की पॉजिटिव। आगे एक इंपॉर्टेंट रिलेशन आपको एक, एक चीज और बताता चलूं मैं आपको। ये देखें, ये सी था ना, center of curvature, focal length, अच्छा ये सी है Center of curvature, और ये जो आ रहा है ये इसका Optical Center है, ओ, ओ Optical Center, ठीक है। याद रखिएगा Focal point हमेशा Center of curvature और Optical Center का बिल्कुल मिड पॉइंट होता है। यहां पर ये Focal point होगा हमेशा, इसको याद रख लो। Focal point, center of curvature और Optical Center का, इन दोनों का बिल्कुल मिड पॉइंट होता है, बिल्कुल बीच में होता है Focal point. अगेन यहां चेक करो, ये Center of curvature, ये इसका Optical Center ओ, इन दोनों के बिल्कुल बीच में यहां पर, यहां पर क्या होगा, Focal point, यहां पर होगा बिल्कुल Focal point. यहां तक बात क्लियर है। एक चीज और, इससे आपको एक बात और पता चलेगी। ये देखो हमने पढ़ा Center of curvature का, यानी कि इस सेंटर का, इस स्फीयर का जो रेडियस है, इसको हमने radius of curvature कहा, अभी शुरू में समझाया मैंने आपको बात, ठीक है। यानी कि इस Center of curvature से लेकर यहां तक इसको हम क्या बोल रहे हैं, radius of curvature, ऐसा है।
फिर जब focal point की हमने बात करी, focal point से लेकर optical Center तक इसको हम क्या बोल रहे हैं, इसको हम बोल रहे हैं Focal length, एफ। ये आ गया एफ, यहां से लेकर यहां तक। समझ आई बात? इसका मतलब पता है क्या हो गया? याद रखिएगा Focal length हमेशा radius of curvature का आधा होता है। क्यों? क्योंकि Center of curvature और Optical Center का बिल्कुल मिड पॉइंट क्या होता है, Focal point. तो focal point से लेकर ऑप्टिकल तक ये Focal length है, और सी से लेकर ओ तक ये radius of curvature है। इसका मतलब ये हो गया कि जो Focal length होती है वो radius of curvature की आधी होती है, हाफ होती है। तो अगर आपको radius of curvature given हो किसी प्रॉब्लम में, तो उसको हाफ कर दो, वो बन जाएगी Focal length. आपको कहा जा रहा है कि radius of the curvature is 10 centimetre, 10 centimetre, what is the focal length, तो आप बोलेंगे 5 सेंटीमीटर, हाफ कर दो। इसी तरीके से अगर आपको कहा जा रहा है कि focal length, focal length is 10 centimetre, बताओ radius of curvature क्या होगा, इसको डबल कर दो 20 सेंटीमीटर। तो Focal length का डबल हमेशा क्या होता है, radius of curvature, या radius of curvature का हमेशा हाफ, वो क्या होता है, Focal length. इस पॉइंट को यहां पर लिख सकते हैं हम लोग। इस पॉइंट को आप किस तरीके से यहां पर लिखोगे कि जो Focal length होती है, Focal length जो होती है वो radius of curvature की हाफ होती है, ठीक है। या और इसको कैसे लिखोगे, radius of curvature जो होता है वो ट्वाइस होता है Focal length के। Focal length का जो डबल होगा, Focal length का जो डबल होगा वो हमेशा radius of curvature होगा। ये देखो, Focal length का double radius of curvature, focal length, ये Focal length का double radius of curvature, focal length का डबल radius of curvature. ये आपने पॉइंट ध्यान में रखना है, इसको नोट कर लें। चलें, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को आज की वीडियो समझ आ, आ, आ गई होगी। तीन चीजों को हमने डिस्कस किया, Lens का इंट्रोडक्शन, Lens होता क्या है, डेफिनेशन पढ़ी, Lens की टाइप्स को डिस्कस किया, Convex lens, concave lens, और सबसे लास्ट में हमने Lens की टर्म्स को स्टडी किया जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। 1 से लेकर हमने, अ, 7 तक टर्म्स को पढ़ा। ये टर्म्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, आगे जाके यूज होती हैं, तो इनको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में इनको हम रिपीट नहीं करेंगे, हाँ बस हवाला दिया करूंगा, रेफरेंस दिया करूंगा। चलें, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो क्लियर हो गई होगी, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अ, अगर अच्छी लगी वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, शेयर करें, शेयर करें, ठीक है ना। शेयर को मैंने 3 दफ़ा कहा है, तो इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सर्किल में। और अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you, अल्लाह हाफिज़।